हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। जैसा कि आप सभी को पता चल गया है अभी तक कि अभी बहुत सारी वैकेंसीज ओपन हुई है, जिसमें से मेन है आपकी patwari, जिसमें सबसे ज़्यादा पोस्ट है। बाकी ग्रुप टू, ग्रुप फोर, सहायक सम संपरीक्षक सारी वैकेंसीज है। इसमें अपन आज बात करने वाले हैं patwari पर, जिसके 2736 पोस्ट दी गई है। आपको 2736 पद हैं। फॉर्म कब से फिलअप हो रहे हैं? इसके फॉर्म फिलअप हो रहे हैं 5 जनवरी 2023 और लास्ट डेट है 19 जनवरी 2023। अगर करेक्शन करवाना है तो 24 तक आप करवा सकते हैं। मेन एग्ज़ाम कब है? तो एग्ज़ाम डेट दी गई है यहाँ पे 15 मार्च, मतलब अभी आपके पास पढ़ने के लिए तीन महीने हैं, जो काफ़ी है। 15 मार्च से आपकी एग्ज़ाम स्टार्ट है और कब है, कितने बजे से क्या है, वो सब आप देख सकते हैं। मतलब 5 जनवरी से फॉर्म फिलअप होने स्टार्ट है। इसमें सिलेबस में कुछ चेंजेस हुआ है, वो देख लेते हैं क्या चेंजेस हुआ है। सबसे मेन बात कि पहले 100 नंबर का, अब 200 नंबर का पेपर आने वाला है आपके 100 100 नंबर के दो पेपर। तो बहुत सारों को डाउट है कि क्या दो पेपर होंगे, दो पेपर, दो पेपर, नहीं, पेपर एक ही है। यहाँ पे लिखा है प्रश्न पत्र की कुल संख्या एक, एक पेपर है, बट उसमें 200 नंबर का पेपर है। और जो जो फर्स्ट पेपर जो मतलब जो 100 नंबर है, सामान्य विज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी और सामान्य गणित। गणित पहले भी आती थी, हिंदी आपकी पहले भी, भी आती थी, साइंस और एंड अंग्रेजी एक न्यू सब्जेक्ट ऐड किया गया है, ठीक है। सामान्य ज्ञान एवं अभिरुचि, सामान्य कंप्यूटर पहले भी आता था, सामान्य तार्किक योग्यता और सामान्य प्रबंधन। प्रबंधन की जगह पहले आ, आता था पंचायती राज, जो कि उस सब्जेक्ट को इस बार हटा दिया है और नया ऐड कर दिया है सामान्य प्रबंधन, ठीक है, मैनेजमेंट। इसमें 25-25 नंबर के अगर आप मानो तो नंबर का क्राइटेरिया कोई फिक्स नहीं दिया गया है, क्योंकि इसमें पूरे रूल बुक अगर आप पढ़ोगे तो कहीं से कहीं तक नहीं लिखा है कि इतने नंबर का ये सब्जेक्ट आएगा, ठीक है। तो ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि वो इक्वल नंबर के सारे पेपर, सारे सब्जेक्ट्स में इक्वल नंबर दे। हो सकता है कि वो हिंदी में ज़्यादा नंबर पूछ ले, 30 नंबर की पूछ ले, 50 की पूछ ले, हो सकता है मैथ्स ज़्यादा नंबर की पूछ ले, हो सकता है अंग्रेजी कम या ज़्यादा पूछ ले, ठीक है। हो सकता है कि कंप्यूटर का ज़्यादा पूछ ले। तो कोई फिक्स क्राइटेरिया नहीं दिया है, बट आप अगर मान सकते हो कि 20 से 25 नंबर का एक सब्जेक्ट तो आना ही आना है। मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इंग्लिश में किस टाइप्स के क्वेश्चन बन सकते हैं, क्योंकि आज से पहले patwari में इंग्लिश नहीं पूछी गई है, but group two and group four, group three, इनमें हमेशा इंग्लिश कुछ इसकी वैकेंसीज आती है तो उनमें इंग्लिश आती है, तो उसी टाइप से और व्यापम के अकॉर्डिंग तो मैंने कुछ पेपर से रिसर्च करके आ, कुछ ट्राई करा है कि हाँ, और इंग्लिश ग्रामर में किस किस टाइप्स के क्वेश्चन बनते हैं सभी एग्ज़ाम्स में, तो इसमें किस टाइप्स के क्वेश्चन बनेंगे वो देखते हैं अपन।
जैसे फर्स्ट क्वेश्चन दिया है आपको, choose the option that best fills in to complete the given sentence. ठीक है, फर्स्ट है Jane is never satisfied she dash. First option दिया है shall always complain, will always complain, always complained, is always complaining. अब base subject verb agreement, subject singular plural, ये देखना बहुत ज़रूरी है। एंड फिर आता है आपका टेंस से क्वेश्चन बन सकता है, बहुत सारे सारे चैप्टर से बन सकते हैं। यहाँ पे देखते क्या हो रहा है, ऑलवेज टेंस के केस में ऑलवेज मतलब प्रेजेंट को शो करता है, मतलब फ्यूचर के साथ यूज़ नहीं होता है। हमेशा जो काम हो रहा है, हैबिट जो है आपकी वो प्रेजेंट को शो करती है, फ्यूचर के साथ नहीं। तो शेल और विल दोनों ही ऑप्शन आपके नहीं आएंगे। ऑलवेज कंप्लेंड, पास्ट की बात हो रही है, पास्ट की हैबिट हो सकती है आपकी, ये ऑप्शन सही हो सकता है। आगे देखते हैं इज ऑलवेज कंप्लेनिंग, दोनों ऑप्शन सही है। आगे देखते हैं यहाँ पे इज दिया है, मतलब इस साइड प्रेजेंट है तो दूसरा सेंटेंस भी आपका प्रेजेंट में ही यूज होगा, इसलिए आंसर हो जाएगा इज ऑलवेज कंप्लेनिंग, वो हमेशा कंप्लेन करता है। सेकंड क्वेश्चन दिया है most children dash to speak by the age of three. बहुत सारे बच्चे जो हैं जो तीन साल के होते ही क्या करने लग जाते हैं, learn, are learning speak sorry by the age of three, are learning, learn, are learns या लर्न। अब यहाँ पे क्या दिया है, चिल्ड्रन प्लूरल है, प्लूरल है मतलब आपका लर्न्स तो आ नहीं सकता, ये सिंगुलर वर्ब है। मेन वर्ब में जब भी एस या ई एस लगा होता है वो सिंगुलर होती है, तो ये नहीं हो सकता। एंड आर लर्निंग हमेशा सीखते हैं, बोलते हैं, ये करते हैं, हमेशा की कंटिन्यूस नहीं है। ये मोस्ट ऑफ ऐसा होता है कि जब थ्री ईयर के होते हैं बच्चे, एज ऑफ थ्री, तो वो लर्न करने लग जाते हैं to speak by the age of three. मतलब ये हैबिट या एक जनरल फैक्ट है। जनरल फैक्ट मतलब प्रेजेंट सिंपल, प्लूरल है, प्रेजेंट सिंपल प्लूरल वर्ब, मतलब बी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सेकंड थर्ड दिया है my friend and I. My friend, एक तो मेरा फ्रेंड और एक मैं, मतलब दो लोग हैं। जब भी एंड से जब दो लोग जुड़े हों सब्जेक्ट आपका प्लूरल बनता है, प्लूरल बन रहा है मतलब वर्ब भी प्लूरल आएगी सब्जेक्ट वर्ब चैप्टर के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे इज बीइंग सिंगुलर है, हैज भी सिंगुलर है, वर्स भी सिंगुलर है, आंसर हो जाएगा have been invited to the party. अगला क्वेश्चन दिया है only dash crops can be grown on arid land. Arid land means सूखी भूमि, मतलब अनुपजाऊ, ठीक है, सॉरी शुष्क जिसको बोला जा सकता है। तो ओनली डैश क्रॉप्स फसल, तो अ लॉट ऑफ बहुत सारी, सूखी भूमि में तो आप बहुत सारी नहीं उगा सकते, मेनी भी बहुत सारी हो रहा है, अ लॉट ऑफ भी हो रहा है। फ्यू मतलब कुछ नहीं उगा सकते, ऐसा तो है नहीं, कुछ उगा सकते हैं। Only a few, a few मतलब होता है कुछ, फ्यू मतलब होता है न के बराबर, मतलब कुछ भी नहीं। Only a few crops can be grown on arid land, सूखी जमीन पे आप कुछ फसल उगा सकते हो। ऐसे डिटरमाइनर या एडजेक्टिव के क्वेश्चन बनते हैं हमेशा एग्जाम्स में। नेक्स्ट दिया है dash happiness and love surrounding dash newly married couple was evident. Article के क्वेश्चन भी बनना है। अब सबसे पहले यहाँ पे देखो प्रोनाउंसिएशन क्या निकल रहा है, हैप्पीनेस मतलब एच हैप्पीनेस मतलब क से ज्ञ के बीच में आपका प्रोनाउंसिएशन निकल रहा है, तो उसके साथ में ए या एन में से आपको अ लगाना है, ए। यहाँ पे एन दिया है मतलब ये ऑप्शन ही गलत है आपका, यहाँ पे सूटेबल नहीं होगा, यहाँ देखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन दिया है the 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 happiness and love surrounding the newly married couple was evident. ये एग्जैक्ट की बात कर रहा है कि लव एंड हैप्पीनेस होती हैं जो नए नए कपल्स होते हैं उनके, ऐसा ऐसा, तो फिक्स भी बता रहे हैं तो द आ सकता है। आगे देखते हैं, आगे दिया है अ हैप्पीनेस हो सकता है क्वेश्चन पढ़ने से पहले, ठीक है। उसके बाद में दिया है न्यूली, तो न्यू के साथ में आप एन नहीं लगा सकते, ये भी न का प्रोनाउंसिएशन मतलब ए आना चाहिए, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। यहाँ पे फिर वही बात आ गई, एन नहीं आ सकता, आंसर हो जाएगा द और द. ऑप्शन काट के अगर क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हैं बहुत ईजीली और करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट दिया है he was dash prison dash two years, ठीक है, प्रीपोजिशन का है at for in और over in for in to since. Two years मतलब लॉन्ग टाइम है, सिंस वाला गलत। आगे देखते हैं एट फोर, एट नहीं आता है, इन प्रिजन, प्रिजन मतलब जेल के अंदर की बात हो रही है तो एट नहीं आएगा। इन प्रिजन हो सकता है लेकिन ओवर टू इयर्स नहीं होगा, for two years long period के लिए फोर यूज़ किया जाता है। एग्जैक्ट यहीं पे अगर मॉर्निंग इवनिंग या कोई डेट वेट तो फिर सिंस लगा सकते थे। तो he was in prison for two years. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है find the word which is most similar to the given word. जो आपको वर्ड दिया है ब्रेव, इसका आपको बताना है सिमिलर। सिमिलर आ सकता है, सेनोनिम आ सकता है, ठीक है, साइनोनिम हमेशा पूछे जाते हैं, एंटोनिम भी पूछे जाते हैं, स्पेल करेक्ट भी पूछी जाती हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा करेजियस, ब्रेव, बहादुर। नेक्स्ट दिया है, नेक्स्ट है we need we need blank है यहाँ पे बटर फॉर दिस केक. उसको ज़रूरत है थोड़े से बटर की, मतलब few a few a little the little. Few मतलब न के बराबर, ये नहीं। वैसे भी बटर क्या है, अनकाउंटेबल है, तो अनकाउंटेबल के साथ में लिटिल यूज़ किया जाता है, फ्यू नहीं। तो दोनों ऑप्शन यहाँ पर रॉन्ग हो गए। अ लिटिल मतलब कुछ होता है, जितना है सब कुछ नहीं, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे a little. Okay, thank you very much. Patwari की इंग्लिश की तैयारी के लिए मेरे साथ बने रहिए और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आने वाले नए वीडियोस आप तक पहुंच जाएं।